दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप फ्लैट किसी बिल्डर से बेचते हैं या फिर किसी पर्सन को बेचते हैं तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा सावधान होने की ज़रूरत है। नहीं तो ऐसा होगा कि कुछ साल बीतने के बाद या फिर कुछ महीने बीतने के बाद ही इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपके ऊपर करोड़ों रुपए का टैक्स लगा देगा, आपके घर पे नोटिस आ जाएगा, फिर आपका नींद उड़ जाएगा, आप सो नहीं पाएंगे, आप हमेशा तनाव में रहेंगे, क्योंकि कई लोगों को ऐसा नोटिस प्राप्त हो रहा है। तो यहाँ पर अगर आप कोई फ्लैट बेचते हैं या फिर कोई ज़मीन ही बेचते हैं तो यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान दें, क्योंकि यहाँ पर कैपिटल गेन का मामला बनता है। आपको कैपिटल गेन होता है और उस पर आपका टैक्स बनता है। और कई लोग इस कॉन्सेप्ट को नहीं समझते हैं, जिसके बाद यहाँ पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट करोड़ों रुपए का, लाखों रुपए का आपको जिस प्रकार का कैपिटल गेन होता है उसके अकॉर्डिंग नोटिस आपको भेज दिया जाता है। और कई लोग नोटिस को इग्नोर करते हैं। फिर कुछ समय बाद जितना टैक्स बन रहा है उसके ऊपर 200% तक पेनाल्टी जोड़ के आपको भेज दिया जाता है। फिर आपका पूरा ज़िंदगी उसे जमा करने में ही बीत सकता है। तो आप पहले ही थोड़ा सा चौकन्ना रहें ताकि कल को ऐसा परेशानी ही ना हो। तो आप यहाँ पर करेंगे कि आप जो भी फ्लैट बेचते हैं, ज़मीन बेचते हैं, आप हर फाइनेंशियल ईयर में अपना इनकम टैक्स रिटर्न ज़रूर फाइल करवाएं। और आपका जो भी सीए है, आपका जो भी इनकम टैक्स का एडवोकेट है, आप जिससे भी अपना रिटर्न फाइल करवाते हैं, आप उनसे कुछ ना छिपाएं। आपने जितना फ्लैट बेचा है, आपने जितना ज़मीन बेचा है, उसका जो भी डीड का पेपर है, आप सारा चीज़ उन्हें दें और वे यहाँ पर कैपिटल गेन का कैलकुलेशन करेंगे और आपके ऊपर कितना टैक्स बन रहा है वे आपको बताएंगे। और आपके पास यहाँ पर यह भी ऑप्शन होगा कि आपको इतना साल के अंदर कहीं इन्वेस्टमेंट कर देना है, और अगर आप इतने सालों के अंदर इन्वेस्टमेंट कर देंगे तो आपका जो भी टैक्स बन रहा था वो हम बच जाएगा। लेकिन कई लोग क्या करते हैं कि वे फ्लैट धड़ल्ले से बेचते हैं, ज़मीन बेचते हैं और वे अपना इनकम टैक्स रिटर्न नहीं फाइल करते हैं, वे इनकम टैक्स से उसे छिपाते हैं। लेकिन यहाँ पर आपका तो पैन, आधार सब लिंक है। जब रजिस्ट्री होता है तो रजिस्ट्री ऑफिस में आपको पैन देना होता है और फिर यहाँ पर जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट होता है वे रजिस्ट्री ऑफिस से आपका पूरा डाटा मंगाता है, तो आप बच नहीं सकते हैं। आज डिजिटल युग है, हर चीज़ एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो आप यहाँ पर थोड़ा सा जागरूक रहें ताकि कल को कोई मुसीबत ना हो। और एक बार अगर नोटिस आ जाता है तो यहाँ पर आप मुसीबत में पड़ जाएंगे। लेकिन अगर आप यहाँ पहले से ही क्लियर रहेंगे, आप कोई भी चीज़ नहीं छिपाएंगे, आपका प्रॉपर तरीके से इनकम टैक्स रिटर्न फाइल होगा, तो फिर कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और अगर डिपार्टमेंट नोटिस भी भेजता है तो उसका आपके पास जवाब होगा, आप जवाब दे सकते हैं। लेकिन अगर आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न ही नहीं फाइल किए हुए रहेंगे, आप डाटा को छिपाएंगे, तो फिर आपके पास क्या जवाब होगा? फिर आपके ऊपर टैक्स के साथ साथ पेनाल्टी भी लगा दिया जाएगा।
फिर आप उससे बच नहीं सकते हैं, आपको देना ही होगा। तो आप थोड़ा सा यहाँ पर जागरूक रहें ताकि कल को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से नोटिस नहीं आए। अगर आप भी बिल्डर हैं, आपने भी फ्लैट बेचा है और आपको भी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से नोटिस आया है और इस सिलसिले में अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं, हमसे राय मशवरा लेना चाहते हैं, तो फिर आप हमें पहले इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूजर नेम है Pritesh one five eight four. आप हमें वहाँ फॉलो करें, मैसेज करें। और अगर हमसे फ़ोन से बात करना चाहते हैं तो यह मेरी पेड सर्विस है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।